असलाम अलेकुम गाइज वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अलबाउट सिविल इंजीनियर गाइज आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है लिक्यूड लिमेट प्लास्टिक लिमेट प्लास्टिक इंडेक्स टेस्ट के हवाले से इसका STM कोड है D4318 यह हमारा कैसे ग्रेंडी अपरेटास है यह ग्रोविंग टूल डिटल बैलन्स डिजिटल वाटर सीव नंबर 40 और स्वाइल सेम्पिल सबसे पहले हम अपने स्वाइल सेम्पिल को जो है सीव नंबर 40 से जो है पास कर लेंगे इसका वेट ले लेंगे हम तक वेट हम लेंगे इसमें हम वाटर एड़स करेंगे जिस से 25 तो 35 ब्लोस तक जो है रिक्वार कंसिस्टेंसी मिले इतना वाटर हमने इसमें एड़ करना है और आपने सेम्पिल को जो है अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है कि इसके अंदर से सारे वॉइट्स वगेरा खतम हो जाए इस पेचुला की मदस से जो है आपने स्वाइल को लिक्विट लिमिट डिवाइस में फिल करना है स्वाइल की सर्फेस जो है हमारी वो अप्रोक्सिमेटल होरिजेंटल होनी चाहिए एर बबल्स जो है वो खतम होने चाहिए स्वाइल पैट में से ग्रूविंग टूल को आपने जो है सेंटर में रखना है इसके कप की सर्फेस पर और ड्रॉ करना है आर्क आर्क की तरह आपने इसको ड्रॉ कर लेना है इस तरीगे से टूल को मेंटेन करना है परपेंडिकुलर बिल्कुल एक सीद में आए थ्रो आउट इट्स मॉवमेंट फिर स्ट्रोक लगाना जो है वो आपने स्टार्ट कर देना है इस ट्राइल में से एक ट्राइल 25-30 ब्लोस के दर्मियान होना चाहिए जब आपके स्टार्ट के दोनों हाव्स बॉटम से 13 mm तक मिल जाए तो आपने ब्लोस काउंट रिकॉर्ड कर लेना है जब फिर उस पॉइंट से आपने स्लाइस निकाल लेना है स्टार्ट का जिसकी वेट इस पेचुला के बराबर हो इस तरीके से और स्टार्ट को जो है कंटेनर में डालना है इसका वेट करना है मुषचर कोन्टेंट महलूम करने के लिए ओवन में रख देना है और आपने किलीन कर लेना है अपना गृूवंग टूल और यह यहालीच लिमिट इवाइस का कप है इसको आपने किलीन कर लेना है नेक्स ट्राइल के लिए और इस स्वाइल में जो है मजीद वाटर आपने एट करना है स्वाइल सेम्पिल में जिसके रुकायर कंसेस्टेंसी 22-30 ब्लोज हो यहीं कि 22-30 ब्लोज के अंदर अंदर इसका जो है हाफ वेड जो है बॉटम से वो मिल जाए इसे साफ साफ ने वाटर एट करना है पिर आपने उसी तरीके से कप को फिल करना है जैसा आपने फर्स ट्राइल में किया था ग्रूविंग टूल से आपने जो है पिर आपने स्ट्रोग लगानी है यह हमारा जो है तक्रीबन 16 ब्लोज पे जो है मिल गया है इसमें वाटर की कौन्टिटी जाद हो गई थी तो हम इसको भी लेके इसका सेंपिल जो है मौस्चर मालूम करेंगे हमने तीन ट्राइल करने होते हैं इसमें 25-35 ब्लोज का 22-30 ब्लोज का और 15-25 यानि कि इसी साब से वाटर एड़स करना है अगर आपका वाटर जादा हो जाता तो फिर आपने थोड़ा सा स्वाइल को ट्राइल करना है और फिर जो है नेक्स ट्राइल करना है इन तीन 25-22-30 और 15-25 इसके बिट्वीन आपका जो है तीन ट्राइलों में अलग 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 आना चाहिए अब हम करेंगे 22-30 इन बिट्वीन ट्राइल इस मट्रियल हमने थोड़ा सा ड्राइगी या है एर ड्राइग कि ट्राइल होगी हमारा 22-30 के बिट्वीन अब हम इसका भी सेंपिल ले लेंगे मॉस्चर कॉंटेंट के लिए अब हम स्टार्ट करेंगे प्लास्टिक लिमिट प्लास्टिक लिमिट के लिए हम पांस से आठ गिराम तक का सैंपिल लेंगे उसको रोल करेंगे तीन एमेम तक 3.2 एमेम तक और जो है अगर तीन एम तक इसमें थ्रेट्स या क्रेंबलिंग नहीं हो गी हम चेक करेंगे क्रेंबलिंग नहीं होगी तो हम इसको सेवरल पीसिस में तोड़ेंगे और फिर इसको इसको करेंगे हाथ में इसके पास हम दुबारा जो है जब तक इस पर क्रेंबलिंग और क्रेकिंग नहीं होती तीन एमेम तक तक तो हम इसको इसी तरीके से करेंगे और इसका भी मॉस्चर कॉंटेंट हम मालूम करेंगे यह हमारा प्लास्टिक लिमिट के लाएगा लिक्यूड लिमिट की हम अब्जरवेशन चेक करेंगे इसमें हम लिक्यूड लिमिट फाइंड करेंगे तो हमारा फस्ट राइल जो है 25 to 30 ब्लोज वाला जिसमें 35 ब्लोज आए 18% मॉस्चर सेगं है 22, 30 इसके 23 ब्लोज आए और 29% मॉस्चर 15 to 25 ब्लोज वाला इसमें 16 ब्लोज आए और 35% मॉस्चर इसंसाब से हम इसका ग्राफ बनाएंगे यह हमाय monster content है और यह हमारे blows है, तो first point हमारा first mile हमारा इधर आ रहा है, second point हमारा इधर, यह twenty-three blows पर और twenty-nine percent moisture पर third point हमारा इधर आ रहा है, तो यहाँ पर हमें एक line draw करेंगे, और हमें जो liquid limit चाहिए होती है, वो 25 blows पर चाहिए होती है, तो यह हम जो land draw करेंगे तो 25 पे जो हमारा moisture content आएगा यह हमारी कैलाएगी liquid limit तो यह हमारा आ रहा है 27% moisture content तो plastic index के लिए हमारा क्या है liquid limit minus plastic limit liquid limit हमारा आ रहा है 27 और plastic limit जो हमारा moisture आए था 23% उसको हम इससे minus करेंगे तो हमारे पास जो है plastic index आ जाएगी 4 so guys बड़ी difficult वीडियो है I hope आपको वीडियो समझ में आई होगी वीडियो में कोई भी confusion हो तो comment section में comment कीजिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगई हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को subscribe करें thanks for watching